Namaskar Dosto, To Do List dashboard का फुल ट्यूटोरियल लेके आपके लिए आ गया हूँ। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि sir I want to learn, sir please let me know, sir how did you do this, sir please make a video about this topic etcetera. तो सो Video हाजिर है आपके लिए दोस्तों। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा excel से जुड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए। और अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी हर Video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए दोस्तों Video शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो हमारा To Do List का Dynamic Dashboard है कैसे वर्क करता है एक बार हम फिर इसे देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो इसे पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग पेशेंस बनाए रखें। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं यहाँ लिखा है टास्क नॉट स्टार्टेड एट, ठीक है। मैं इस पर जैसे क्लिक करूंगा तो देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया, 25% टास्क कंप्लीटेड, और हमारा ग्राफ भी चेंज हो रहा है। अभी आप देख रहे हैं मैंने इस पर क्लिक किया, 50% टास्क कंप्लीटेड, ग्राफ भी चेंज हो रहा है। मैंने फिर इस पर क्लिक किया, 75% टास्क कंप्लीटेड और ग्राफ भी चेंज हो रहा। अब मैंने इस पर क्लिक किया तो 100% टास्क कंप्लीटेड और ग्राफ भी चेंज हो रहा। तो है ना दोस्तों डायनेमिक। तो दोस्तों मैंने इसे बनाने के लिए ना कोई वीबीए का यूज किया है, ना कोई मैक्रो का यूज किया है, बस सिंपल excel की टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज किया है। तो आइए दोस्तों इस Video को डिटेल से समझते हैं। बस Video के अंदर लास्ट तक बने रहिएगा, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है तो Video को स्किप मत करिएगा। तो आइए दोस्तों Video की ओर मूव करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, एक न्यू शीट इंसर्ट करना है। उसके बाद आपको अपना कर्सर यहाँ पे रखना है। उसके बाद आप जाएंगे डेवलपर टैब में और यहाँ आप जाएंगे इंसर्ट। यहाँ जाने के बाद ये आपको चेक बॉक्स दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और चेक बॉक्स को ड्रैग करना है। तो आप देखेंगे यहाँ आपका चेक बॉक्स आ चुका है। अब दोस्तों आप देख रहे हैं इसमें चेक बॉक्स लिखा हुआ है। अगर आप कुछ और नाम लिखना चाहते हैं यहाँ तो आप इजीली लिख सकते हैं। आपको बस क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना है और एडिट टेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, इसको बैक स्पेस से डिलीट करके अगर आप लिखना चाहते हैं कुछ और नाम तो आप लिख सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ नाम नहीं लिखा था तो मैं छोड़ दे रहा हूँ इसे। अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप लिख सकते हैं, राइट। तो दोस्तों अभी आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये चेक होगा और अनचेक होगा। तो इसको सेलेक्ट करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। एक तो आप इस पर जाकर राइट क्लिक करिए तो ये सेलेक्ट होगा, दूसरा कंट्रोल की को प्रेस करके माउस से क्लिक करेंगे तो ये सेलेक्ट होगा, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा और शिफ्ट करेंगे, रिसाइज करेंगे इसको ताकि देखने में अच्छा लगे, और अपने एरो की से इसको अप डाउन लेफ्ट राइट करेंगे, ठीक है, ये ताकि हमारा देखने में अच्छा लगे। और इसको थोड़ा और रिसाइज कर लेंगे। अब ये हमारा मिडिल में आ चुका है, ठीक है। अब दोस्तों अगर आपके पास To Do List 4 है तो आप 4 चेक लिस्ट इंसर्ट करेंगे, 5 है तो 5, 6 है तो 6। तो मेरे पास 4 थी तो हम 4 इंसर्ट करेंगे। अब हम सेम टेक्निक्स नहीं यूज करेंगे चेक बॉक्स को इंसर्ट करने के लिए। अब हम क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, कॉपी करेंगे और यहाँ कर्सर रख के कंट्रोल वी अब करते चले जाएंगे, कर्सर नीचे रख के, ठीक है। मुझे 4 करना है तो मैंने 4 पे इंसर्ट कर दिया, ठीक है। ये हमारा चेकबॉक्स रेडी हो गया। अब हम अपना यहाँ To Do List का वर्क यहाँ लिखेंगे। जैसे हमारा था एम आई एस रिपोर्ट, तो हमने एम आई एस रिपोर्ट लिखा, अटेंडेंस शीट, ठीक है, तो मैंने यहाँ अटेंडेंस शीट लिखा, वीकली रिपोर्ट, वीकली रिपोर्ट लिखा, और एक लास्ट था हमारा प्रेजेंटेशन, ठीक है, ये हमने लिख लिया, इसको हमने डबल क्लिक किया, ऑटो एडजस्ट हो गया हमारा ये कॉलम की विड्थ। ठीक है, इतना हो गया दोस्तों। तो अभी हम क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट कंट्रोल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ आपको दिखेगा कंट्रोल वाले ऑप्शन में सेल लिंक, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ इस पर कर्सर रख देंगे। ठीक है, राइट, यहाँ मैंने रख दिया और अब ओके कर दिया। तो ये जो हमारा है, अब ये वाला जो चेक बॉक्स है हमारा, इससे लिंक हो गया। अभी मैं इस पर क्लिक करूंगा तो अभी आप देखिए ट्रू आएगा, चेक हटाऊंगा तो अभी आप देखिए फॉल्स आएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, H2 से H5 सारे सेल को लिंक कर लेंगे इस चेक बॉक्स से, सेम टेक्निक्स का यूज़ करके। ठीक है, तो अब दोस्तों ये मेरे चारों सेल लिंक हो चुके हैं। अब मैं एक बार क्लिक करके चेक कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ ट्रू आ रहा है, ये भी ट्रू, ये भी ट्रू और ये भी ट्रू, राइट, इतना हो गया। अब आप यहाँ एक फॉर्मूला यूज़ करेंगे इक्वल टू इफ, ठीक है, this equal to true, तो आप क्या कर देंगे वन, अदरवाइज क्या हो जाएगा ज़ीरो। ठीक है, ब्रैकेट बंद और इंटर, और इसको आप पकड़ के ड्रैग कर देंगे। ठीक है, इतना काम हो गया। अब आप इस पर चेक हटा के देखेंगे तो ये ज़ीरो आ रहा है, चेक लगा के देखेंगे तो वन, यानी हमारा फॉर्मूला ठीक काम कर रहा है। इतना हो गया। यहाँ आप एक फॉर्मूला यूज करेंगे equal to sum this value पूरी यहाँ, ठीक है, ब्रैकेट बंद, डिवाइडेड बाई फोर। फोर क्यों? क्योंकि हमारे पास To Do List फोर है। अगर आप पास फाइव है तो आप यहाँ फाइव करेंगे, सिक्स है तो आप सिक्स करेंगे, क्योंकि हमें परसेंटेज निकालना है। ठीक है, हमने यहाँ फोर किया और इंटर मार दिया, तो ये हमारे पास आ गया वन। अब हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो हम जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो ये देखिए हमारा परसेंटेज में हो गया। ठीक है, इस पर अभी क्लिक कर रहे हैं तो आप देखिए सेवेंटी फाइव परसेंट, इस पर क्लिक कर रहे हैं तो फिफ्टी परसेंट, तो यानी ये हमारा वर्क ठीक कर रहा है। ठीक है, लेकिन इसमें क्या है, हमें परसेंटेज में क्लिक नहीं करना है दोस्तों। क्यों नहीं करना, आगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा इसको। अभी मैं इसको जर्नल ही फॉर्मेट कर देता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ एक फॉर्मूला होता है हमारे पास टेक्स्ट, तो हम यहाँ टेक्स्ट फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। तो ये हमारी हो गई वैल्यू। तो टेक्स्ट फार्मूला जैसे यूज कर रहे हैं, हमसे क्या मांग रहा है, वैल्यू। तो वैल्यू मेरी यहाँ से यहाँ तक ये हमारी वैल्यू हो गई, कॉमा टेक्स्ट हम क्या देंगे, format text double inverted comma में लिखेंगे zero percentage, double inverted comma close bracket बंद इंटर। तो ये देखिए हमारा हो, काम कर रहा है। अभी देखिए ये सेवेंटी फाइव परसेंट, ये देखिए फिफ्टी परसेंट, ये देखिए ट्वेंटी फाइव परसेंट और ये देखिए ज़ीरो परसेंट, यानी ये अब हमारा वर्क कर रहा है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, अब देखिए तो यहाँ हम एक फॉर्मूला लिखेंगे इक्वल टू इफ, ठीक है, लॉजिक टेस्ट क्या देंगे, दिस इक्वल टू, ठीक है, ज़ीरो परसेंट, डबल इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे ज़ीरो परसेंट, क्योंकि ये हमारा टेक्स्ट में कन्वर्ट हो चुका है, अभी ये वैल्यू नहीं है, इसलिए डबल इन्वर्टेड कामा में हमें लिखना है। तो क्या आ जाए हमारा value true, double inverted comma में फिर लिखेंगे task, task not completed, एट, ठीक है, डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज, और अगर फॉल्स हो तो हमें दे दो फिर से यही वाली वैल्यू सेम जे टू दे दो, ब्रैकेट बंद और इंटर। तो देखिए अभी आप पास क्या आ चुका, टास्क नॉट कंप्लीटेड एट। हम इसको यहाँ से सिलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ तक हम इसको सिलेक्ट करके मर्ज कर दे रहे हैं, ठीक है। और इसकी हम फॉन्ट साइज बढ़ा देते हैं, 28 कर देते हैं, या ठीक है 28 मैंने कर दिया। तो अभी आपके सामने क्या आ रहा है, टास्क नॉट कंप्लीटेड एट, ठीक है। <clears throat> अब मान लीजिए मैं इस पर टिक करता हूँ तो अभी आप पास क्या आ गया, 25%, ठीक है दोस्तों। अब मैंने आपको यहाँ टेक्स्ट फार्मूला क्यों लगाया था इसको भी समझ लीजिए। अगर मैं टेक्स्ट फार्मूला नहीं लगाता, सपोज that मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, ब्रैकेट बंद करता हूँ और मैं इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो देखिए ये क्या हो रहा है, 0.25, ये देखिए 0.50, ठीक है, ये देखिए 0.75 परसेंटेज में नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि ये वैल्यू है और ये वैल्यू ओरिजिनल आपको पता है कि ये हमारा जर्नल फॉर्मेट में है, तो जनरल फॉर्मेट में है तो ये हमारी वैल्यू आ रही है। तो इसलिए मैंने यहाँ क्या किया था, टेक्स्ट फॉर्मूले का यूज़ कर लिया था। अब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है कि मैंने ऐसा क्यों किया था, ठीक है। तो ये देखिए हमारे पास आ गया 75%। अब हमें एक टेक्स्ट ऐड करना है, 75% तो यहाँ आ ही रहा है, बस टास्क कंप्लीटेड आ जाए। तो हमारे पास एक सिंबल है जिसको हम बोलते हैं एंड, इसका यूज हम दो टेक्स्ट को जोड़ने के लिए करते हैं। तो हम लिखेंगे एंड, ठीक है। अब हम डबल इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे क्या, टास्क कंप्लीटेड, ठीक है, double inverted comma close, bracket बंद, इंटर। तो देखिए 75% टास्क कंप्लीटेड। अगर आप चाहते हैं 75% के बाद एक स्पेस आ जाए तो आप क्या करेंगे, जस्ट ये जो इन्वर्टेड कामा है इसके बाद ये इन्वर्टेड कामा और टास्क के बीच में आप एक स्पेस दे देंगे और इंटर। तो अभी आप देखिए आ गया। अब आप चेक करके देखेंगे सारा फार्मूला हमारा वर्क कर रहा है, राइट, ठीक है, यानी इतना हमारा हो गया, सही वर्क कर रहा है। दोस्तों Video को स्किप मत करिएगा, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों इसका कलर भी हमें चेंज करना है इसके अकॉर्डिंग, जैसे 25% आए तो कलर कुछ और हो, ठीक है, 50% हो तो कलर कुछ और हो, अगर कुछ भी ना हो तो कलर कुछ और हो। अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। इसके लिए हम conditional formatting लगाएंगे। सबसे पहले हम इसको सेलेक्ट करेंगे, होम टैब पे जाएंगे और यहाँ conditional formatting में जाने के बाद यहाँ आपको न्यू रूल दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे और सबसे लास्ट वाला ऑप्शन हमें चूज करना है। यहाँ हम क्या फॉर्मूला लिखेंगे, ध्यान से देखिए, equal to this equal to, अब हम डबल इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे क्योंकि ये हमारा टेक्स्ट फॉर्म में है, ठीक है, जीरो परसेंटेज, ठीक है, डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज। अब हम इसमें क्या करेंगे, फॉर्मेट सेलेक्ट करेंगे, कलर हम चूज कर लेंगे रेड क्योंकि हमारा काम अभी स्टार्ट नहीं हुआ। ओके, काम खत्म। अभी आप देखिए जैसे हम क्लिक करेंगे 25% तो कलर हमारा जो हमारा पहले था सारा वही हो रहा है, और जैसे हमारा 0% होगा तो कलर आप देखिए रेड हो गया। तो इसी तरह हम सारे पे कलर अप्लाई कर लेंगे सेम टेक्निक्स का यूज करके। इसको भी ध्यान से देखिए, हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ जाएंगे कंडीशनल और हम जाएंगे यहाँ मैनेज रूल्स। अब हम यहीं से ऐड करते जाएंगे सारे कंडीशन सेम टेक्निक्स का यूज करके। न्यू रूल चूज करेंगे, लास्ट वाला सिलेक्ट करेंगे, यहाँ फार्मूला लिखेंगे इक्वल टू, ठीक है, Equal to this equal to double inverted comma में 25 परसेंट, ठीक है, डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज, और यहाँ फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेंगे, क्या कलर हम चूज कर लेंगे ये वाला, राइट, ओके और ओके, ठीक है। इसी तरह हम सारे रूल ऐड कर लेंगे सेम टेक्निक्स का यूज़ करके। आप देखिए अब कलर देख रहे हैं आप, अपने आपके अकॉर्डिंग कलर चेंज हो रहा है, ठीक है, आप देख रहे हैं ना, यानी हमारा ये conditional formatting परफेक्ट वर्क कर रहा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ लिखना है, इसको हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ से यहाँ तक के रेंज को और इसको यहाँ से मर्ज कर देंगे क्लिक करके। अब हम यहाँ लिखेंगे check list, check list bracket में टू डू लिस्ट, ठीक है। आप कुछ भी लिख सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। इसका साइज़ हम कर लेंगे 28, ये हमने साइज कर लिया इसका, इसका हम कलर चेंज कर देंगे यहाँ से। और अब हम यहाँ जो आइकॉन ऐड करेंगे, अब ध्यान से देखिएगा, इंसर्ट पे जाएंगे, इलस्ट्रेशन पे जाके यहाँ आइकन्स पे क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके पास मल्टीपल कैटेगरी के आइकन्स हैं। मैंने चूज किया था ये वाला और ये वाला, तो मैं इसको क्लिक करूँगा और इंसर्ट करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ आइकन आ चुका है आपके पास। इसको मैं रिसाइज करूँगा और यहाँ चिपका दूँगा, ठीक है, ये मैंने यहाँ चिपका दिया, राइट। फिर मैं एक इंसर्ट पे जाऊँगा, इलस्ट्रेशन पे जाऊँगा, आइकन्स में क्लिक करूँगा और एक मैंने ये वाला आइकन इंसर्ट किया और यहाँ पे रिसाइज किया और इसको यहाँ लगा दिया, राइट। अब इस आइकन को थोड़ा अट्रैक्टिव दिखाने के लिए मैं क्या करूँगा, ध्यान से देखिएगा, इसको थोड़ा और बढ़ा लेता हूँ। इसको अट्रैक्टिव थोड़ा दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ ग्राफिक फॉर्मेट है, इस पर जाएंगे। अब आपको यहाँ दिख रहा है ग्राफिक आउटलाइन, इसको क्लिक करेंगे। यहाँ वेट में आप चूज कर लेंगे ये थिक वाली लाइन, ठीक है, इतना आपने कर लिया। फिर से इस पर क्लिक करेंगे, डैश, यहाँ डैश वाली लाइन चूज कर लेंगे डैशेस में जाके, ठीक है। उसके बाद जो आउटलाइन कलर है ये वाइट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर आप ग्राफिक इफेक्ट्स में जाएंगे और शैडो आप चूज कर लेंगे ये वाला, ठीक है। तो ये वाला आपका हो गया। सेम टेक्निक्स इस पर भी आप यही अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो इसका भी हो गया, राइट, इतना काम हो गया दोस्तों। अब आप क्या करेंगे, इसके इसके बीच में आप देख रहे हैं थोड़ा डिस्टेंस हमें चाहिए, तो हम यहाँ क्लिक करेंगे इधर और इंसर्ट एक रो इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। और इसको पूरे को सेलेक्ट करके इसका हम क्या कर देंगे, इसमें नो फिल कर देंगे, ठीक है। इतना आपने कर लिया। अब इसका हम थोड़ा साइज़ बढ़ाएंगे। इसको भी अगर आप मर्ज करना है तो यहाँ सेलेक्ट करेंगे एक साथ, और यहाँ आपके सामने एक ऑप्शन होता है मर्ज एक क्रॉस सेंटर, ये देखिए मर-, मर्ज एक क्रॉस है ना, इस पर क्लिक कर देंगे तो एक साथ ये सारे मर्ज हो गए। अब इसका आप क्या कर सकते हैं, इसको सिलेक्ट करिए, इसकी साइज़ बढ़ा लीजिए, आप इसकी साइज़ 16 कर लीजिए, राइट। इतना आपने कर लिया, ये हो गया आपका, ये हो गया और ये हो गया, ठीक है। अब आपका लास्ट क्या बचा, ग्राफ। ग्राफ के लिए आप क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करिए, ठीक है, कॉपी करिए और इसको यहाँ पेस्ट करिए, ठीक है। इसको और इसको जैसे आप पेस्ट करेंगे उसके बाद इसको अनमर्ज कर दीजिए यहाँ से, ठीक है, इतना आपने कर लिया अनमर्ज। इस पर आप डबल क्लिक करिए, कॉलम विड्थ आपकी ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगी। अब यहाँ जो आप फॉर्मूला यूज़ करेंगे, आप देखिए equal to if this equal to one, ठीक है, तो क्या आ जाए हमारे पास, वन आ जाए, अदरवाइज क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए, ठीक है, ब्रैकेट बंद और इंटर, और इस फॉर्मूले को आप ड्रैग कर देंगे, राइट। इतना किया। अब इस पर आप क्लिक किए, जैसे ये वन हुआ तो ये भी वन हो गया, ठीक है, इसी तरह ये भी वन हो गया, इसी तरह ये भी वन हो गया और इसी तरह ये भी वन हो गया, राइट। अब इसको पूरे को सेलेक्ट करेंगे, अपने कीबोर्ड से प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट फाइव परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। यहाँ से भी क्लिक करके कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको शॉर्टकट की बताया कंट्रोल शिफ्ट के साथ फाइव, ठीक है। तो ये हो गया, यानी आप इस पर टिक हटाएंगे, देखिए आप देख रहे हैं, यानी हमारा ये सही वर्क कर रहा है, राइट। अब आपको क्या क्रिएट करना है, लास्ट आपका है ग्राफ। तो ग्राफ क्रिएट करने के लिए दोस्तों मेक श्योर इन चारों पे आपका टिक हो, ठीक है। उसके बाद इसको सेलेक्ट करिएगा, इस ग्राफ पे आइएगा और ये वाला सेलेक्ट कर लीजिएगा। बहुत सारे डिज़ाइन दिए गए हैं, आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। मुझे ये वाला अच्छा लगा इसलिए मैंने ये वाला चूज किया, ठीक है। इसको मैं क्या करूँगा, थोड़ा रिसाइज करूँगा छोटा, ठीक है। दोस्तों ये जो नीचे वाला ऑप्शन आपको ये दिख रहा है, इसको मैंने अपने पिछले वीडियो में नीचे ही रखा था, लेकिन I think अगर आप इस साइड रखेंगे तो और भी अट्रैक्टिव लगेगा। इसके लिए आपको इस पर राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट लीजेंड पे जाना है। यहाँ जाने के बाद ही आप राइट है, राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए, देखिए और भी अच्छा लग रहा है। अगर आप इसे थोड़ा एडजस्ट करना चाहते हैं तो इस पकड़ के इसे थोड़ा और भी एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए अच्छा लग रहा है दोस्तों। अब आपको क्या करना है, चार्ट टाइटल में आप यहाँ लिख दीजिए, क्लिक करके क्या लिख सकते हैं, टीडीएल लिख दीजिए या टू डू लिस्ट लिख दीजिए, टू डू लिस्ट, ठीक है। इतना आपने लिख लिया। अब आपको इस ग्राफ पे फिर क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है और इस आउटलाइन को आप सफ़ेद कर लीजिए, तो क्या होगी, बाहर की लाइन हट जाएगी, ठीक है। इतना कर लिया। अब आपको थोड़ा और इसको छोटा करना है और इसको आप यहाँ एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। इसकी चौड़ाई आप और बढ़ा सकते हैं या इतना कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। अच्छा लग रहा है देखने में। अब आप देखिए सारा कुछ परफेक्टली वर्क कर रहा है हमारा, यानी सब कुछ हमारा ओके है, ठीक है। ये ओके हो गया। अब आप क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करिए, इसको हाइड करिए, ठीक है। अब दोस्तों इसको आपको हाइड नहीं करना है, इसको आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करना है, क्योंकि अगर आप इसको हाइड करेंगे देखिए क्या होगा, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आपका चार्ट भी हाइड हो जाएगा, चार्ट नहीं आएगा आपका तुरंत, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करना है। जब ऐसा एरो बनने लगे तो आप इसको क्या करते हैं, ड्रैग करके इधर शिफ्ट कर लीजिए, जहाँ किसी को कुछ दिख ना पाए, ठीक है। आप इसको इधर रख सकते हैं। अब आप इस पर अप्लाई करिए, देखिए सारा कुछ परफेक्टली वर्क कर रहा है। अब आप एक काम और करेंगे तो आपका और भी अट्रैक्टिव लगेगा। इस पर क्लिक करिए और यहाँ ब्लैक कलर चूज कर लीजिए दोस्तों। तो अब देखिए दोस्तों आपका और भी अट्रैक्टिव लग रहा है, राइट दोस्तों। तो ये हमारा हो गया। अब एक काम करेंगे, व्यू पे जाएंगे और ग्रिड लाइन को हटा देंगे दोस्तों। तो ये देखिए हमारा dashboard एकदम रेडी हो गया है। अब आप देखिए ये हमारा सारा कुछ वर्क कर रहा है, ठीक है। और इसमें आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से और भी कुछ ऐड कर सकते हैं। दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में आपका इसका प्रैक्टिस फाइल भी दे दिया है, आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो दोस्तों Video पसंद आया तो Video को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। जय हिंद दोस्तों।